आप सभी प्रिय दर्शकों का स्वागत है। दोस्तों, अगर चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो हिट द सब्सक्राइब बटन और बेल आइकन को दबाना मत भूलिएगा। बात करेंगे फ्यूचर ग्रुप और अमेजन की, जो युद्ध चल रहा है, अमेजन को थोड़ी निराशा का सामना करना पड़ रहा है। यहां पर देखिए, यहां पर अच्छी खबर है फ्यूचर ग्रुप के लिए, पेनल्टी लगा सकता है एनफोर्समेंट डायरेक्टर, ईडी में summon Amazon also. Reliance versus Amazon का जो यहां पर लड़ाई चल रही है, इसमें लग रहा है कि अब एडवांटेज रिलायंस को मिलने वाला है। We hold our shares all of them, और जैसा हमने आपको सबको बताया है, प्लीज कंटिन्यू टू होल्ड। यहां पर सुप्रीम कोर्ट में एडवांस अप्रोच कर दिया फ्यूचर ग्रुप ने टू स्टे एसआईएसी ऑर्डर, जो कि एज ऑफ मंडे की लेटेस्ट न्यूज है, ये आपने पूरा पढ़ लिया होगा। और यहां पर इसके चलते हुए ये एक अच्छी पेशकश है उनकी तरफ से, कह रहे हैं कि बैंक लोन्स है और thousand of job remain will risk, इसलिए इन्होंने इसको एक्सपेडाइट वे में लिसन करना चाहिए। यहां पर फ्यूचर ग्रुप के केस को सुप्रीम कोर्ट को डेट देनी चाहिए। Future Retail wants the protection of the minority share holders, और आप हम जैसे लोगों के पैसे बचने की काफी उम्मीद है। यहां पर गुड इंटेंट है और यहां पर एम्प्लॉयज, लेंडर्स और शेयर होल्डर सबको फायदा मिलेगा अगर ये एक्टिविटी हो जाती है। This is another print media news. यहां पर बताया गया है कि they are concealing strategic interest in the company, तब सीसीआई का अप्रूवल लिया था और अब अपना मैसेज कुछ दूसरा दे रहे हैं, जिसकी वजह से ये यहां पर इसको नहीं एक्टिव करने देना चाहते हैं। और ये CCI might require the remove the deal. Enforcement director ने एक्टिव कर दिया है यहां पर और कहा है कि ये आप सारे डॉक्यूमेंट्स भेजिए सीसीआई के थ्रू जो डील को अप्रूवल किया गया था, ताकि ये देख सकें क्या यहां पर एफडीआई की कुछ यहां पर हाइड इंफॉर्मेशन करके इनवैलिड तरह से काम किया गया है। CCI can not approve FDI और उनको ईडी, सेबी और स्टॉक एक्सचेंज का सबका अप्रूवल लेना पड़ेगा इस डील के लिए, और ये डील कैंसिल हो जाएगी between Future Coupon and Amazon. Amazon ने अभी तक कोई रिस्पॉन्स नहीं दिया है और Future Group has share the documents to ED. अब ये बहुत अच्छे पेशकश पर चली गई है यहाँ पर, इसके चलते हुए 2019 की जो डील थी वो यहाँ पर नोटिस भेजा जाएगा और साथ साथ में शायद पेनल्टी भी लगानी पड़ेगी, अमेजन को पेनल्टी पे करनी पड़ेगी इंडिया में इलीगली अपना एफडीआई में इन्वेस्ट करने के लिए। Enforcement director not only to cancel but penalty also रहेगा। और जो अटेंशन मिल रही है ये प्राइमरीली है भारत के प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी जब इसमें एंगेज हो चुके हैं, जिसकी वजह से एनफोर्समेंट डायरेक्टर भी काफी एक्टिव काम कर रहा है। तो आपको पता ही होगा इंडिपेंडेंट डायरेक्टर ने लेटर लिखा है, जिसकी वजह से यहां पर प्रधानमंत्री और भारत के फाइनेंस मंत्री दोनों के दोनों आ चुके हैं। एनसीएलटी ने इन द मीन टाइम जो नवंबर टेंथ और इलेवेंथ को मीटिंग होनी थी उसको पोस्टपोन कर दिया है अभी के लिए, और ये मीटिंग अब नहीं होगी 10 और 11 को। आगे जैसा भी अपडेट आएगा तो हम बताएंगे। चैनल को फेवरेट ध्यान रखिए, और अगर आपको कोई क्वेश्चन है तो कमेंट बॉक्स में प्लीज कंसल्ट फाइनेंशियल एडवाइजर। अगर हमारे साथ जुड़ना है तो मेल ड्रॉप कीजिए। जय हिंद, भारत, बाय गाइस।